हेलो दोस्तों, मैं prashant आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप REVERSAL और PULLBACK के बीच में जो डिफरेंस होता है उस डिफरेंस को आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले बताऊंगा कि REVERSAL होता क्या है, जिनको आइडिया नहीं है वो यहाँ पे समझ लेंगे कि REVERSAL क्या है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि ये PULLBACK क्या है और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि REVERSAL और PULLBACK के बीच में डिफरेंस क्या है। अब ये चीज़ हमें सीखने की ज़रूरत क्यों है? ये चीज़ हमें सीखने की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि बहुत सारे लोग, लगभग 50 टू 60% लोग REVERSAL और PULLBACK के बीच में डिफरेंस आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। एज ए रिजल्ट उनको मैक्सिमम टाइम नुकसान उठाना पड़ता है गलत डिसीजंस के कारण। तो मैक्सिमम लोग को जो नुकसान होता है वो इसलिए होता है क्योंकि कई बार वो PULLBACK को REVERSAL समझ लेते हैं और REVERSAL को PULLBACK समझ के गलत ट्रेडिंग डिसीजंस ले लेते हैं। अगर आप REVERSAL और PULLBACK को सही तरीके से आइडेंटिफाई कर लेंगे तो काफ़ी हद तक आप अपने लॉसेस को अवॉइड कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि हम इसको कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम लोग चार्ट पे आ गए और देख सकते हैं ये चार्ट है आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एसबीआई का और डेली चार्ट है। और इस डेली चार्ट में हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम REVERSAL को आइडेंटिफाई करना सीखेंगे, फिर हम PULLBACK को आइडेंटिफाई करना सीखेंगे, फिर हम इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस है इसको आइडेंटिफाई करना सीखेंगे और उसके बाद एट लास्ट हम देखेंगे कि हमें जो REVERSAL और PULLBACK को आइडेंटिफाई किया है उसके बेसिस पे हम अपना ट्रेडिंग डिसीजंस कैसे ले सकते हैं। ये इन्फॉर्मेशन, ये नॉलेज हमें ट्रेडिंग डिसीजंस में कैसे हेल्प करेगा, प्रॉफिट बनाने में कैसे हेल्प करेगा, इसके ऊपर यहाँ पे हम डिटेल से बात करेंगे। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहूँगा कि यहाँ पे टाइम फ्रेम को लेके लोगों के मन में डाउट होता है, तो इसको आप किसी भी टाइम फ्रेम में इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस भी टाइम फ्रेम में आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं या फिर आप इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये चीज़ जरूरी होता है आइडेंटिफाई करना। तो आप इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं, चाहे डेली चार्ट हो, आवरली चार्ट हो, वीकली चार्ट हो या फिर मंथली चार्ट हो, कोई भी चार्ट आप यहाँ पे आसानी से यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस आपका अप साइड की तरफ गया, उसके बाद यहाँ पे प्राइस आपका डाउन साइड दिखाया, शार्प डाउनफॉल मूव दिखाया, और ये जो गिरावट है ये आपका क्या है, ये आपका है ट्रेंड REVERSAL, जिसको हम लोग REVERSAL के नाम से भी जानते हैं। यानी जब हमें क्लियर कट गिरावट देखने को मिले और जो भी कोई सपोर्ट लेवल है या फिर कोई भी क्रूशियल लेवल है उन सबको ब्रेक करते हुए प्राइस नीचे जा रहा है, कहीं पे रुकने का नाम नहीं ले रहा है, तो ये क्या बन जाता है, ये हमारा बन जाता है REVERSAL, जिसी को हम लोग बोलते हैं ट्रेंड REVERSAL।
तो ये पुल बैक से अलग है। पुल बैक में क्या होगा, जैसे यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपका ये एक लेवल है जो कि हमारा सपोर्ट के रूप में काम करेगा। अब प्राइस यहाँ से ऊपर निकला है, ठीक है। जब प्राइस यहाँ से आपका नीचे आने लगेगा तो अगर ये पुल बैक होगा तो इसके करीब प्राइस आके वापस से ऊपर जाने लगेगा, यानी ये जो सपोर्ट लेवल है इस सपोर्ट लेवल को ये ब्रेक नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या आइडेंटिफाई करना, सबसे पहले कोई एक सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई करना है। जितना स्ट्रांग सपोर्ट लेवल होगा उतना ज़्यादा बेनिफिट होगा, लेकिन अगर स्ट्रांग सपोर्ट लेवल नहीं भी हो फिर भी आपको एक कोई सा भी सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई करना बेस्ड ऑन प्रीवियस हाई और लो और बेस्ड ऑन ट्रेंड लाइन या फिर चार्ट पैटर्न, किसी भी बेसिस पे आपको बस एक सपोर्ट लेवल आइडेंटिफाई करना, उसका बहुत सारा तरीका है। अब जैसे ही प्राइस उस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करके नीचे आया, आप समझ जाइए कि वो क्या है, वो आपका REVERSAL है। यहाँ पे PULLBACK नहीं है, REVERSAL यानी ट्रेंड में कंप्लीटली चेंज हुआ है। इससे पहले अप ट्रेंड था, इसके बाद डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। अब उसके बाद फॉलो अप यहाँ पे भी क्या हुआ, प्राइस आपका यहाँ पे आपका लो फॉर्म किया, उसके बाद प्राइस आपका यहाँ से फिर से ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया है। अब जब ऊपर जा रहा, उसके बीच में देख सकते हैं प्रीवियस लो हमें यहाँ पे देखने को मिला था जो कि आपका इसके करीब था। अगर ये ऊपर जाता और ये जो लेवल है ये आपका क्या बन गया, ये आपका रेसिस्टेंस लेवल बन गया, और इस रेसिस्टेंस लेवल को ये ब्रेक नहीं करता और यहाँ से ये वापस से नीचे आने लगता, तो ये क्या कहलाता, ये आपका कहलाता PULLBACK, जिसका एग्जांपल हम आगे देखेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, इसको ये रिस्पेक्ट नहीं किया, इसको ब्रेक करते ही ऊपर निकल गया, यानी जो मोमेंटम है वो कंटिन्यू दिखाया है। That means to यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, ये जो अपसाइड मूव दिखाया ये हमें REVERSAL दिखाया है, यानी यहाँ पे हमें क्लियर कट ट्रेंड REVERSAL देखने को मिला। उससे पहले क्या था, उससे पहले था यहाँ पे आपका डाउन ट्रेंड। अब इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद ट्रेंड चेंज हुआ है और यहाँ पे आपका ट्रेंड चेंज होके क्या हो गया, अप ट्रेंड आ गया है। तो यहाँ पे क्लियर कट हमें चेंज ऑफ ट्रेंड देखने को मिल रहा है, जिसी को हम लोग, इसी को हम लोग ट्रेंड REVERSAL बोलते हैं। तो दैट मीन्स टू REVERSAL में हमें कहीं पे भी सपोर्ट लेवल या फिर रेजिस्टेंस लेवल पे रुकावट देखने को नहीं मिलता है। उम्मीद करते हैं कि REVERSAL आप लोग ने आइडेंटिफाई कर लिया होगा, कैसे हम REVERSAL को आइडेंटिफाई करेंगे उसका आइडिया मिल गया होगा। अब यहाँ मैं आपको PULLBACK बताता हूँ, फिर दोनों के बीच में जो डिफरेंसेस होगा वो भी आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए क्या हुआ, प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आया, यानी यहाँ पे क्या है, यहाँ पे डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है। अब क्या हुआ, प्राइस यहाँ से आपका ऊपर जाना स्टार्ट किया। अब यहाँ पे कोई क्या क्रूशियल सपोर्ट लेवल या फिर रेजिस्टेंस लेवल है, अगर हम इस लेवल की बात करें तो ये लेवल आपका यहीं से सपोर्ट रेजिस्टेंस के रूप में काम करता हुआ आ रहा है।
तो यहाँ से प्राइस आपका ऊपर गया है और जैसे ही ये जो लेवल है अभी RESISTANCE के रूप में काम कर रहा है, इसके करीब गया है लेकिन इसको ब्रेक नहीं कर पाया है और वापस ये नीचे आने लग गया है। तो that means ये क्या दिखाया, ये हमें छोटा सा पुल बैक दिखाया है। तो पुल बैक आपको हमेशा इसी तरीके का छोटे साइज का देखने को मिलेगा, पुल बैक कभी आपको बिग साइज का देखने को नहीं मिलेगा। जैसे ही पुल बैक का साइज बिग हो रहा, समझ आए कि वो पुल बैक नहीं है, वो पूरा का पूरा ट्रेंड चेंज कर रहा है। हमें यहाँ पे ट्रेंड REVERSAL देखने को मिला, REVERSAL देखने को मिला है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो आपको पुल बैक देखने को मिला, प्राइस का डाउन ट्रेंड कंटिन्यू है, यहाँ पे ट्रेंड में कोई चेंजेस नहीं हुआ है। अगर प्राइस इस क्रूशियल लेवल को ब्रेक करके ऊपर निकल जाता तब यहाँ पे क्या होता, ट्रेंड में चेंज देखने को मिलता, डाउन ट्रेंड से अप ट्रेंड होता। लेकिन यहाँ पे हमें ट्रेंड चेंज होता हुआ नहीं दिखा है। तो इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, शॉर्ट कवरिंग भी बोलते हैं और प्रॉफिट बुकिंग। दो चीज होता है जिसमें हमें क्या देखने को मिलता है, पुल बैक देखने को मिलता है। जब गिरावट में पुल बैक आता है तो उस पुल बैक को हम लोग क्या बोलते हैं, शॉर्ट कवरिंग। अब ये क्या होता है, इस कॉन्सेप्ट को समझ लीजिए, फिर आपको और क्लियर तरीके से समझ में आएगा। अब क्या किए, कुछ लोग यहाँ पे सेल किए होंगे, यहाँ पे सेल किए होंगे, यहाँ पे सेल किए होंगे। अब प्राइस उसके बाद नीचे आ गया, तो अब जो लोग सेल किए हैं वो अगर प्रॉफिट बुक करना चाहेंगे तो क्या करेंगे, वो बाई करेंगे और बाई करने के साथ मार्केट से बाहर निकलेंगे। मतलब लोग यहाँ पे फर्स्ट टाइम बायर्स नहीं है, जिन लोगों ने ऑलरेडी सेल किया है वो यहाँ पे बाई करके मार्केट से निकल रहे हैं। अब जैसे ही ये लोग यहाँ पे निकल जाएंगे क्या होगा, वापस से सेलर्स हावी होते हुए दिखेंगे और वापस से प्राइस आपका नीचे जाता हुआ दिखेगा। इसलिए ये जो आपका शॉर्ट कवरिंग आता है इसमें अगर आपके पास एक्सपर्टाइज नहीं है तो यहाँ पे आपको ट्रेड नहीं लेना है। और जो भी लोग इस शॉर्ट कवरिंग में, इस पुल बैक में बाई करने की कोशिश करते हैं वो क्या हो जाते हैं, वो यहाँ पे ट्रैप हो जाते हैं और अल्टीमेटली उनको नुकसान उठाना पड़ता है। इसलिए जब तक आपको कंफर्मेशन ना मिल जाए कि ये पुल बैक या REVERSAL है, यहाँ पे आपको ट्रेड नहीं लेना है। इसी तरह का एग्जाम्पल हम आगे भी देख सकते हैं। अब देखिए वापस से प्राइस नीचे गिरा और वापस से यहाँ पे अप ट्रेंड शुरू कर दिया। अब हम इसको अप ट्रेंड क्यों बोल रहे हैं, अब ये जो आया ये आपका REVERSAL दिखा रहा है। कैसे REVERSAL है, क्योंकि क्रूशियल लेवल देख सकते हैं ये है प्रीवियस हाई, इस हाई को ब्रेक करते हुए प्राइस आपका ऊपर साइड की तरफ निकल गया। अब जैसे ही कोई RESISTANCE लेवल को ब्रेक किया या फिर प्रीवियस हाई को ब्रेक करके प्राइस ऊपर निकला है, वो आपका पुल बैक नहीं रह गया, वो आपका क्या बन गया, वो आपका REVERSAL बन गया। तो प्राइस यहाँ पे आपका, अगर हम इस पार्ट को हटा दें तो प्राइस आपका यहाँ से डाउन ट्रेंड दिखा रहा था, उसके बाद ट्रेंड में चेंज हुआ, यहाँ पे आपका अप ट्रेंड दिखाना स्टार्ट कर दिया है। तो इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं। अब इस अप ट्रेंड में देखिए प्राइस आपका यहाँ पे गया, फिर छोटा सा गिरावट दिखाया और हमारा ये जो RESISTANCE लेवल था वो किस में कन्वर्ट हो गया, वो कन्वर्ट हो गया आपका SUPPORT में।
यानी ये जो लेवल है, ये लेवल हमारा क्या बन गया, सपोर्ट लेवल बन गया। अब क्या किया, प्राइस आपका नीचे आया और इस सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट किया, इसको ब्रेक करके नीचे नहीं गया है और वापस से ऊपर जाने लग गया। तो ये जो पार्ट है ये आपका क्या कहलाएगा, ये आपका कहलाएगा पुलबैक। और ये जो पुलबैक आपका अप ट्रेंड में आता है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं प्रॉफिट बुकिंग। प्रॉफिट बुकिंग क्यों है, इसको समझने की जरूरत है। जब भी आपका डाउन ट्रेंड में पुलबैक आता है उसको हम लोग बोलते हैं शॉर्ट कवरिंग। अप ट्रेंड में जो पुलबैक आता है उसको हम लोग बोलते हैं प्रॉफिट बुकिंग। तो इस नाम से भी जान सकते हैं। अगर कहीं पे कोई बोल रहा है कि प्रॉफिट बुकिंग हो रहा है तो समझ जाइए कि वहां पे हमें पुलबैक देखने को मिला, छोटा सा डाउन ट्रेंड देखने को मिला है। और जब कभी भी बोले कि हमें शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल रहा है, that means to down trend में हमें पुलबैक देखने को मिला है, यानी यहाँ पे छोटा सा हमें अपसाइड मोमेंटम डाउन ट्रेंड में देखने को मिल रहा है। इस अपसाइड मूव में हमें बाई साइड की तरफ नहीं जाना और इस गिरावट में हमें गलती से भी सेल साइड की तरफ नहीं जाना, नहीं तो आप ट्रैप हो सकते हैं और लॉस से कोई नहीं बचा सकता है। अब यहाँ पे प्राइस एक्शन को समझिए। जो लोग यहाँ पे एंट्री किए होंगे, यहाँ पे एंट्री किए होंगे या फिर यहाँ पे एंट्री किए होंगे, उनके लिए तो प्राइस बहुत ऊपर चला गया। अब यहाँ पे जैसे ही थोड़ा बहुत देखा कि निगेटिव कैंडल बन रहा है, वो यहाँ से क्या करेंगे, वो यहाँ से एग्जिट होंगे, निकलने की कोशिश करेंगे। अब क्या करेंगे, वो यहाँ पे सेल करेंगे और सेल करने के साथ बाहर निकलेंगे। तो जैसे ही यहाँ पे सप्लाई ज़्यादा होगा, सेलिंग ज़्यादा देखने को मिलेगा, प्राइस का नीचे जाना तय है। लेकिन यहाँ पे सेलर्स हावी नहीं हुए हैं, जो लोग ऑलरेडी बाई किए थे वो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, यानी यहाँ पे सेंटिमेंट में कोई चेंज नहीं हुआ, इसलिए छोटा सा गिरावट दिखा है और फिर आपका जो अप ट्रेंड है वो ट्रेंड कंटिन्यू है। मतलब जब भी आपको पुलबैक देखने को मिलेगा, पुलबैक में हमें ट्रेंड चेंज नहीं देखने को मिलेगा, पुलबैक में कोई ट्रेंड चेंज नहीं होता है। ट्रेंड चेंज कब होता है, reversal में ट्रेंड चेंज होता है, पुलबैक में जो ट्रेंड है वो कंटिन्यूड हमें देखने को ही मिलेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और यहाँ पे अगर हम सपोर्ट लेवल की बात करें तो यही आपका सपोर्ट लेवल बनाया है। अगर प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आ गया तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग reversal की तरह यूज करेंगे। लेकिन अगर यहीं से प्राइस फिर से ऊपर साइड की तरफ अपसाइड मूव दिखा दिया तो ये जो क्या होगा, ये छोटा सा हमारा क्या कहलाएगा, पुलबैक कहलाएगा और इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, प्रॉफिट बुकिंग भी बोल सकते हैं। यानी यहाँ पे हमें क्लियर कट प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। तो उम्मीद करते हैं इस तरीके से आप reversal और पुलबैक के बीच में जो डिफरेंसेस है उसको आपने आइडेंटिफाई कर लिया होगा। यहाँ पे मैं आपको एक और एग्जांपल दिखा देता हूँ, इससे आपको और कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। हम यहाँ पे आते हैं महिंद्रा एंड महिंद्रा के डेली चार्ट पे, एम एन एम के डेली चार्ट पे। अब यहाँ पे देखिए आपका ट्रेंड एक ही है, ट्रेंड में कोई चेंज देखने को नहीं मिला है। सिर्फ यहाँ पे हमें क्या देखने को मिला, छोटा छोटा मल्टीपल पुलबैक देखने को मिला है।
अब जब भी PULLBACK देखने को मिलता है, एक और चीज आप देख सकते हैं, पहला लो यहाँ पे बना, उसके बाद लो यहाँ पे बना, उसके बाद लो यहाँ पे बना। That means to आपका हायर लो का जो पैटर्न बन रहा उसका यहाँ पे हमें फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। और ऊपर में अगर हम बात करें तो हाई यहाँ पे, दूसरा हाई यहाँ पे, that means to ऊपर में आपको हायर हाई पैटर्न का फॉर्मेशन देखने को मिलेगा। और जब तक ये पैटर्न कंटिन्यू है तब तक ट्रेंड में कोई चेंज नहीं हुआ, छोटा मोटा जो भी गिरावट देखने को मिल रहा है, चाहे यहाँ पे हो, यहाँ पे हो, या फिर यहाँ पे हो, या फिर यहाँ पे हो, ये सारा का सारा क्या है, ये सारा का सारा आपका PULLBACK है। यानी बीच बीच में हमें time to time profit booking भी देखने को मिल रहा है। और इस प्रॉफिट बुकिंग को आप निगेटिव रूप में नहीं ले सकते, ये आपका हेल्थी रहता है, ये आपका बहुत जरूरी रहता है मार्केट के अप ट्रेंड को कंटिन्यू करने के लिए। क्योंकि जो लोग यहाँ पे बाई किए हैं, अगर वो लोग यहाँ तक बने हुए हैं, that means to इस लेवल पे आने के बाद जबरदस्त हमें सेलिंग देखने को मिल सकता है, एकाएक प्राइस आपका ड्रेस्टिकली नीचे गिर सकता है। उस टाइम पे बहुत कम लोगों को निकलने का मौका मिलेगा। लेकिन जो लोग यहाँ पे बाई किए हैं वो अगर यहाँ पे या यहाँ पे निकल रहे हैं तो that means to वो सही जगह पे निकलते जा रहे हैं और फिर यहाँ पे फ्रेश बायर्स को एंट्री करने का मौका भी मिलता है। अगर इस बीच में फ्रेश बायर एंट्री नहीं करेंगे, एक ही साथ जो बायर्स यहाँ पे एंट्री किए वो यहाँ पे निकलेंगे, तो प्राइस आपका ड्रेस्टिकली डिक्रीज होता हुआ दिखेगा, ड्रेस्टिकली गिरता हुआ दिखेगा और वो मोमेंटम को बहुत ज़्यादा हार्म करता, वो स्टॉक्स को लिए हेल्दी नहीं होता है। इसलिए जिस भी स्टॉक्स में अगर आपका अपसाइड मूव में प्रॉफिट बुकिंग आ रहा है तो वो आपका अपसाइड मोमेंटम काफ़ी सस्टेनेबल है, और डाउन ट्रेंड में अगर शॉर्ट कवरिंग आ रहा है तो वो डाउन ट्रेंड आपका सस्टेनेबल है, लंबे समय तक वो डाउन ट्रेंड रहने वाला है। तो इस तरीके से आप PULLBACK और reversal को आइडेंटिफाई कर सकते हैं और इसके बीच में क्या डिफरेंसेस है उसको भी आप फाइंड कर सकते हैं।